A very good afternoon students. I am Lalchand Verma, TGT Social Science. Today we will continue Russian Revolution part third. Part two में बच्चों हमने रशियन एम्पायर के बारे में पढ़ा था कि रशियन एम्पायर में कौन कौन से क्षेत्र शामिल थे। फिर हमने रशियन सिस्टम के बारे में पढ़ा था कि रूस के अंदर किस तरह की व्यवस्था थी। हमने वहाँ पे किसानों और मजदूरों की स्थिति के बारे में भी पढ़ा और इस लेसन में हम आगे उसको कंटिन्यू करते हैं। देखिए ये कंटेंट है। जो जो हमें इसमें वीडियो में डिस्कस करना है, फरवरी रिवोल्यूशन हमें पढ़ना है 1917 की, अक्टूबर रिवोल्यूशन, सिविल वॉर यानी गृह युद्ध और रोल ऑफ स्टालिन यानी स्टालिन का क्या योगदान रहा है रसिया में। तो सबसे पहले बच्चों आप स्क्रीन पे देख रहे होंगे पेट्रोनाड शहर। ये जो बच्चों पेट्रोनाड जो वर्ड है ये रशियन वर्ड है। इस शहर का नाम पहले सेंट पीटर्सबर्ग सिटी हुआ करता था, लेकिन जो रशियन सोसाइटी है या रसिया के जो लोग हैं उनको लगता था कि जो जर्मन है उन्होंने सबसे ज़्यादा नुकसान पहुंचाया है रसिया के सैनिकों को, इसलिए उनके मन में जर्मन को लेकर एक तरह का आक्रोश या गुस्सा था। इस वजह से उन्होंने शहर का नाम सेंट पीटरबर्ग से पेट्रोनाद रख दिया, जो कि एक रशियन वर्ड है। और बच्चों इस शहर के बारे में मैं आपको बताना चाहूँगा कि जो इस शहर था ये लेफ्ट और राइट एक नदी है, नेवा नदी, नेवा। इस नदी के लेफ्ट साइड और राइट साइड में इस तरह से व्यवस्थित था। जो लेफ्ट साइड में जो थे वो एक फैशनेबल एरिया था। यहाँ पर सारी गवर्नमेंट की बिल्डिंग्स, ऑफिसेस और यहाँ तक कि जार का जो विंटर पैलेस है और ड्यूमा, रसिया की जो पार्लियामेंट है, ये सब लेफ्ट साइड में थे नेवा रिवर के। और जबकि राइट साइड के अंदर क्या था, राइट साइड के अंदर सारे लेबर क्वार्टर्स थे, फैक्ट्रीज थी और वो सारी चीज़ें थी जो लेबर और मजदूरों के लिए है। तो इस तरह से इस शहर को व्यवस्थित कर रखा था। और मैं आपको ये इसकी, इस शहर की लोकेशन दिखाऊंगा। आप देख पा रहे हो कि इस मैप में ये जो सेंट पीटरबर्ग है और ये नेवा रिवर है, सेंट पीटरबर्ग यानी पेट्रोनाद। और यहाँ की बच्चों लोकेशन से मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि यहाँ पर जो ठंड बहुत ज़्यादा पड़ती थी। तो आगे इसको ये मैं आपको थोड़ा एक इंटरनल व्यू दिखाना चाहूँगा सेंट पीटरबर्ग का। बच्चों इस, इस शहर के बारे में एक खास बात और है कि जैसे फ्रांस की क्रांति की शुरुआत पेरिस से हुई थी, ऐसे ही जो रसिया की जो रिवोल्यूशन है यानी रशियन जो रिवोल्यूशन, उसकी शुरुआत पेट्रोनाद शहर से हुई थी। तो ये भी एक आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि अगर क्रांति की शुरुआत है तो वो कहाँ से हुई है, पेट्रोनाद शहर से हुई है। नेक्स्ट स्लाइड में बच्चों हम आगे कंटिन्यू करते हैं। जैसे कि मैंने बताया था आपको कि ये जो शहर है ये दो तरह से व्यवस्थित था, लेफ्ट और राइट साइड। और जो राइट साइड थे उसमें मजदूर वर्ग के लोग रहते थे और जो मजदूर वर्ग वाला जो, क्योंकि ठंड बहुत ज़्यादा थी उस समय, फरवरी का जो टाइम है, मजदूरों वाला जो इलाका था जो राइट साइड में था, वहाँ पर जो ज़रूरी सामान की कमी पड़ने लगी, यानी खाद्य पदार्थों की कमी पड़ने लगी। और इसी क्रम में वहाँ पर एक घटना घट गई कि 22 फरवरी को सरकार ने फैक्ट्री में तालाबंदी घोषित कर दी। अब फैक्ट्रियाँ बंद हो गई, इसलिए सारे फैक्ट्री के जो मजदूर हैं वो आगे रोड पे निकल गए, हड़ताल करने लगे, आंदोलन करने लगे और इनका नेतृत्व ज़्यादातर महिलाएँ ही कर रही थी। इसलिए जो 22 फरवरी का जो दिन है वो अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के नाम से भी जाना जाता है। वैसे 22 फरवरी को अगर हम इंटरनेशनल कैलेंडर में देखेंगे तो ये 8 मार्च है। अगर आप कैलकुलेट करोगे तो 22 फरवरी 8 मार्च के इक्विवेलेंट है हमारा जो कैलेंडर जिसको फॉलो करते हैं इंटरनेशनल लेवल पे, तो इसीलिए 8 मार्च या 22 फरवरी महिला दिवस के रूप में मनाते भी हैं हम। अब राजा ने देखा कि हड़तालें हो रही हैं, सरकारी इमारतों का घेराव हो रहा है, आंदोलनकारी लोग सड़कों पे उतर रहे हैं, इसलिए राजा ने शहर में कर्फ्यू लगवा दिया, यानी निकोलस द्वितीय ने, जो उस समय फ्रांस ओ सॉरी रूस की गद्दी पर बैठे हुए थे। 25 फरवरी को जार ने ड्यूमा को बर्खास्त कर दिया और इसी दौरान उसने सिपाहियों को, सैनिकों को, जो घुड़सवार सैनिक थे उसको भी रोड पे तैनात कर दिया, लेकिन उन्होंने मजदूरों पर गोली चलाने से इनकार कर दिया क्योंकि सैनिक भी उसी वर्ग से आते थे, उसी फैमिली से आते थे। सिपाही और मजदूरों ने मिलकर अपना एक संगठन बना लिया, यानी एक अपना एक परिषद बना ली, एक सोवियत बना ली और उनके ही सैनिक कमांडर और ड्यूमा जो पहले से थी, ड्यूमा के जो नेता थे, उन्होंने मिलकर जो जार निकोलस था उसके आगे एक प्रस्ताव रखा या उसको सलाह दी कि वो गद्दी छोड़ दे। और जार ने उनकी बात मान ली और 2 मार्च को उसने अपनी गद्दी छोड़ दी। और जार के बाद जो सत्ता थी वो इन्हीं सैनिक कमांडर और जो ये ड्यूमा के जो नेता थे इन्हीं के हाथ में आ गई और इन्होंने अपने आप को एक अंतरिम सरकार यानी एक टेम्परेरी गवर्नमेंट के रूप में घोषित कर लिया कि हम जब तक हमारी संविधान सभा संविधान नहीं बनाती हमारे देश के लिए, तब तक सत्ता पे अंतरिम सरकार का शासन रहेगा। और इस तरह से बच्चों मैं बताऊंगा कि यहाँ पर जो ये दल हैं, यहाँ पर जो ये आंदोलन करने वाले, तो इस आंदोलन आंदोलन करने वालों में दो तरह की विचारधारा वाले लोग थे। एक थे बोल्शेविक और एक थे मेंशेविक। जो बोल्शेविक शब्द का मतलब है उसका अर्थ है मेजॉरिटी, और जो मेंशेविक शब्द का अर्थ है उसका अर्थ है माइनॉरिटी, यानी जो संख्या में कम है। वो दोनों ही जो विचारधारा, दोनों ही दल सेम ही विचारधारा को फॉलो करते थे, समाजवाद को, लेकिन फिर भी थोड़ा बहुत अंतर था।
जो बोल्शेविक दल है उसके नेता थे व्लादिमीर लेनिन। लेकिन जब फरवरी क्रांति चल रही थी, लेनिन उस समय रूस में नहीं थे, और जबकि मेंशेविक के जो नेता थे वो थे अलेक्जेंडर केरेंस्की। इसका मैं आपको बच्चों पिक्चर अभी दिखाऊंगा, आगे हम इसको पहले कंटिन्यू करते हैं। लेनिन उस समय फरवरी में जब ये क्रांति हुई, जब अंतरिम सरकार ने सत्ता को अपने हाथ में लिया, तब लेनिन नहीं थे। लेनिन रूस लौटे फरवरी के बाद। बच्चों देखो, अप्रैल 1917 में बोल्शेविक के जो नेता थे लेनिन, ये रूस लौटे। जब इन्होंने देखा कि चलो ठीक है, जार शाही खत्म हो गई है, लेकिन जो अंतरिम सरकार है, जो ये टेम्परेरी गवर्नमेंट बनी हुई है, ये भी बाकी मजदूरों को और जो जितने भी बोल्शेविक विचारधारा के सब लोग हैं उनकी जो बातों को नहीं मान रही है या उनके हिसाब से काम नहीं हो रहा है, और युद्ध अभी भी चल रहा है कंटिन्यू, यानी इन्होंने भी वही अपना तानाशाह अपना लिया जो जार शाही ने अपना रखा था। इसलिए लेनिन ने बहुत सारे बोल्शेविकों को और इन सभी सोवियत को एकजुट किया और अपनी मांगे, अपनी तीन मांग अंतरिम सरकार के सामने रखी। युद्ध की समाप्ति हो, यानी प्रथम विश्व युद्ध जो चल रहा है, रूस जिसमें पार्टिसिपेट कर रहा है वो उससे बाहर निकले, सारी जमीनें किसानों के हवाले हो और बैंकों का राष्ट्रीयकरण हो। और इन्हीं तीन मांगों को अप्रैल थीसिस के नाम से जाना जाता है। तो ये लेनिन का यानी बोल्शेविक का और अंतरिम सरकार के बीच में एक विद्रोह शुरू हो गया जो आगे एक क्रांति का रूप ले लेता है। ये बच्चों व्लादिमीर लेनिन है और इनका ये जो पार्टी का निशान है इस पे, जो इनके फ्लैग पे दिखाई दे रहा है। और ये व्लादिमीर लेनिन के बारे में मैंने कुछ लिखा है। Lenin was the leader of the Bolshevik. ये बोल्शेविक के नेता थे और इन्होंने रशियन रिवोल्यूशन को आगे प्रमोट किया और ये अप्रैल थीसिस के लिए मेनली जाने जाते हैं। तो बच्चों मैंने आपको बताया कि जो लेनिन यानी बोल्शेविक और अंतरिम सरकार के बीच में जो ये टकराव था, यानी अंतरिम सरकार की तानाशाही को लेकर, ये बढ़ता ही जा रहा था। और अक्टूबर तक, अक्टूबर 1970 तक लेनिन ने बहुत से सोवियत को और बोल्शेविक पार्टी को अपने साथ मिलाकर उनको एक सैनिक कार्यवाही के लिए तैयार किया और उनका नेतृत्व कर रहे थे लियोन ट्रोस्की। लियोन ट्रोटोस्की ने इन सोवियत का, इन सैनिक क्रांतिकारी समिति का गठन किया और उनका नेतृत्व किया। और 24 अक्टूबर के दिन ये जो विद्रोह था, ये जो सैनिक कार्यवाही जो पर, जो अंतरिम सरकार के प्रधानमंत्री केरेंस्की के खिलाफ करनी थी, ये शुरू हुई। इस दौरान जो ओरोरा नाम का एक युद्धपोत, यानी एक बच्चों एक फाइटर जेट यह था, ये फाइटर जो जिससे बमबारी की जाती है, गोले गोले बारूद पूरे शहर के अंदर, पूरे पेत्रोग्राद में शुरू हो गए। और दिसंबर तक, यानी अक्टूबर में ये संघर्ष शुरू हुआ, दिसंबर तक पूरे पेत्रोग्राद और मास्को यानी पूरे रूस पर बोल्शेविक का नियंत्रण हो गया।
अब ये 1917 की अक्टूबर क्रांति थी बच्चों, जिसमें जो सत्ता थी अंतरिम अंतरिम सरकार से लेनिन यानी बोल्शेविकों के हाथ में आ गई। नेक्स्ट स्लाइड में हम देखते हैं कुछ। ये बच्चों मैंने आपको बताया था कि ये मेंशेविक के नेता हैं, या यूँ कह लो कि अंतरिम सरकार के प्रधानमंत्री है अलेक्जेंडर केरेंस्की। जब लेनिन ने सत्ता हथियाई, जब लेनिन ने बोल्शेविक बोल्शेविक के साथ मिलकर ये इस सरकार को यहाँ से तख्ता पलट किया, तो ये जो केरेंस्की थे ये यहाँ से रूस से भागकर फ्रांस चले गए। 1917 की अक्टूबर क्रांति के बाद फिर बहुत से परिवर्तन हुए जो बोल्शेविकों ने किए, जैसे निजी संपत्तियों का खात्मा कर दिया, यानी कोई भी व्यक्ति अपनी प्राइवेट प्रॉपर्टी नहीं रखेगा, बैंकों एवं उद्योगों का राष्ट्रीयकरण किया गया, और जितनी भी ज़्यादातर भूमि है वो सभी को एक समान रूप से बांट दी गई। अभिजात वर्ग यानी नोबल जो थे वो कुछ अलग तरह के टाइटल लगाते थे, पदवी लगाते थे, उनको ख़त्म कर दिया। और रूस अब एक दल व्यवस्था, मतलब एक ही पार्टी रहेगी हमारे यहाँ पर, कम्युनिस्ट रशियन पार्टी, और हर जगह सेंसरशिप। सेंसरशिप का मतलब होता है बच्चों कि जो भी आप करोगे, कोई भी काम करोगे, उसमें सरकार का नियंत्रण होगा, यानी सरकार पहले डिसाइड करेगी कि आपको ये करना है या नहीं करना है, इसी को सेंसरशिप कहते हैं। इसके बाद बच्चों वहाँ पर एक अलग तरह का माहौल तैयार हो गया। ये जो पूरा जो रशियन सोसाइटी है वो बट गई, यानी बोल्शेविक अलग हो गए, मेंशेविक अलग हो गए, और भी लोग, ये मैं आपको दल सारे बताऊंगा कि कैसे कैसे ये जो वहाँ की जो सोसाइटी है, समाज है, वो अलग अलग रूप से पॉलिटिकली, सोशली एक तर, एक तरह से डिस्ट्रीब्यूटेड हो गए, और उन्हीं में एक गृह युद्ध शुरू हो गया। तो ये जो गृह युद्ध पढ़ने से पहले मैं आपको बताता हूँ ये कौन कौन से दल थे जो वहाँ पर अक्टूबर क्रांति के बाद में जो ये बदलाव आया। तो बच्चों तीन तरह के जो दल थे वहाँ पे, रेड, ग्रीन्स एंड वाइट्स। बच्चों बेसिकली जो रेड थे वो बोल्शेविक विचारधारा को मानने वाले थे, जो ग्रीन थे वो सामाजिक क्रांति चाहते थे कि हाँ एक दोबारा क्रांति होनी चाहिए, और जो वाइट्स थे वो जार के समर्थक थे। और ये जो ग्रीन और वाइट्स है बच्चों, इनको जो बाहर के कुछ जो कंट्रीज है जैसे फ्रांस, अमेरिका, ब्रिटेन, जापान, ये सब इनको समर्थन भी कर रहे थे, थोड़ा इनको सपोर्ट भी कर रहे थे। क्यों? क्योंकि वो नहीं चाहते थे, क्योंकि बोल्शेविक एक तरह से समाजवादी था और वो रूस में समाजवाद को फलते फूलता देखना नहीं चाहते थे, इसलिए वहाँ पर यु गृह युद्ध हो गया, लूटपाट होने लगी, डकैती होने लगी, भूखमरी जैसी इस तरह की समस्याएं आने लगी। इसी तरह का ये गृह युद्ध को कंट्रोल किया गया लेनिन ने अपने लेवल पे, और फिर 1924, 1924 के अंदर, 1924 के अंदर लेनिन की मृत्यु हो गई, और उसके बाद में जो रशियन कम्युनिस्ट पार्टी थी उसकी कमान कमान जो संभाली वो स्टालिन ने। पहले स्टालिन को आप देख लो, ये स्टालिन है। स्टालिन कम्युनिस्ट पार्टी को आगे ले जाने वाले हैं नेता, ये भी एक तरह से बोल्शेविक नेता थे। स्टालिन क्यों जाने जाते हैं, मैं आपको स्टालिन का योगदान बताना चाहूँगा कि रसिया में लेनिन के बाद में पार्टी को आगे ले जाने वाले या रसिया की जो सत्ता थी वो स्टालिन के हाथ में आई, और स्टालिन ने कौन कौन से चेंज किए।
तो सबसे पहले जो सिविल वॉर था जो चल रहा था, गृह युद्ध, जो इन तीनों जो दल थे वाइट, ग्रीन एंड रेड, इनके बीच में जो ये आपसी ये थी, इसको सबसे पहले शांत किया स्टालिन ने। और स्टालिन ने जो संपन्न किसान थे, जिनको वहाँ पे कुलक कहा जाता था, एक संपन्न किसानों को कुलक कहा जाता था, उन संपन्न किसानों पर छापेमारी की इसने कि भाई वो किसी तरह से फसल उसल की काले बाजारी तो नहीं कर रहे, है ना, छापेमारी करी, इकट्ठा तो नहीं करे, किसी तरह की सट्टेबाजी तो नहीं कर रहे, तो इस तरह के काम किए। और उन्होंने एक काम और किया उन्नीस सौ उनतीस में, उनका एक सबसे इम्पोर्टेंट जो वर्क था सामूहिकरण, यानी उन्होंने पूरी रसिया में जो भूमि थी उसमें एक कार्यक्रम चलाया, सामूहिक कार्यक्रम, यानी सभी किसानों को सामूहिक खेतों यानी कोल खोजो, कोल खोज, सामूहिक खेत यानी सबके खेत हैं ये, इसमें काम करने का एक आदेश जारी कर दिया कि कोई अपना पर्सनल पर्सनल नहीं, यहाँ पर ये सरकार के सबके एक साथ ये खेत है, इसी में काम किए। लेकिन इससे स्थिति जो है वहाँ की और भी ज़्यादा ख़राब हो गई। उसने सोचा था कि इसको कंट्रोल किया जाएगा, यहाँ पे इकोनॉमी को एक तरह से जो स्टालिन के जो काम थे इकोनॉमी को लेकर बहुत अच्छे थे, उसने काफ़ी पंचवर्षीय योजना की शुरुआत भी करी थी, लेकिन 1930-33 में ये इतना स्थिति इतनी ख़राब हो गई कि कहते हैं कि सोवियत का सबसे बड़ा अकाल यानी 40 से ज़्यादा लोग भूखमरी से, अकाल से मारे गए। तो ये स्टालिन के बारे में मैं आपको एक और स्लाइड दिखाना चाहूँगा। इस स्टालिन ये रूस की प्रगति के लिए नियोजन, यानी सबसे पहले जो प्लानिंग जो कहते हैं ना कि हाँ हम देश के लिए पाँच पाँच सालों के लिए एक योजना तैयार करते हैं जो भारत भी अपनाता है, उसकी शुरुआत वैसे देखा जाए तो रूस में ही हुई थी और स्टालिन उसके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट पर्सन है जिसने इसको शुरू किया। और प्रथम जो पंचवर्षीय योजना 1928 से 1932 तक लागू रही और उन्होंने सामूहिकरण, औद्योगिकरण, मशीनीकरण इस तरह की एक्टिविटी अपने सोवियत संघ में स्टालिन की ही then है। तो बच्चों नेक्स्ट स्लाइड में हम थोड़ा सा एक रिकैप्चुलेशन करेंगे, यानी आपने पूरा Russian Revolution तो देख ही लिया कि कैसे शुरुआत हुई, तो मैं थोड़ा सा आपको ईयर वाइज ये समझाने की कोशिश करूंगा। जैसे आप ये स्लाइड देख रहे होंगे, 1900 में जार निकोलस, भाई 1900 में जार निकोलस ने वो रशियन एम्पायर के अंडर में था। फिर 1904 में आपने पढ़ा था कि 1904 में एक क्रांति हुई थी, कीमतें उमतें बढ़ने लगी थी। उसके बाद में 1905 में ब्लडी संडे की घटना घटी। 1914 में रसिया जो था वो वर्ल्ड वॉर में एंटर किया और 1917 में मार्च में यानी फरवरी में, मार्च और फरवरी मैंने आपको बताया था कि जो रशियन कैलेंडर और इंटरनेशनल कैलेंडर में थोड़ा सा डिफरेंस है, तो यानी मार्च यानी फरवरी 1917 और अक्टूबर 1917 में वहाँ पर दो क्रांतियाँ हुई क्रमवाद। उसके बाद में बोल्शेविक यानी रेड्स और लेनिन, और लेनिन के बाद में स्टालिन ने सामूहिकरण करके रशिया को दोबारा एक तरह से कंक्लूड किया। ये एक रिकैप्चुलेशन है जिससे शायद आपको थोड़ा सा पूरी स्टोरी Russian Revolution की समझ में आई होगी। बच्चों, इसके बाद मैंने आपके लिए एक वर्कशीट रखी है और I hope आपको ये अब आप कर सको शायद। इस वर्कशीट के क्वेश्चन है, सबसे पहले जैसे रूस की संसद को क्या कहते हैं, रूसी क्रांति के दौरान संपन्न किसानों को क्या कहा जाता था, 1917 की रूसी क्रांति किस शहर से प्रारंभ हुई है, अप्रैल थीसिस किसने दी थी, बोल्शेविक के नेता कौन थे, मेंशेविक के नेता कौन थे, सामूहिकरण का कार्यक्रम किसने शुरू किया और 1917 की अक्टूबर क्रांति के पश्चात क्या परिवर्तन आए। तो I hope ये सारे क्वेश्चंस अब आप करने में समर्थ होंगे। Thank you बेटा।